हेलो फ्रेंड्स, आज मैं हिल्दी स्प्राउट सलाट की रेसिपी लेकर आई हूँ, तो आईए सुरू करते हैं सुबह को मैंने मौंग को भीगोया था और रात बर उसे स्प्राउट में करमें रख दिया था हमारे मौंग अच्छे से स्प्राउट हो गए है अब हम उसे थोड़ी देर के लिए स्टेम में रखेंगे और बाद में उसमें कौन-कौन से वेजिटेबल डालते हैं वो मैं बताती हूँ यह स्टीम हो चुके है उसे एक बोल में डाल दीजिए अब खीरा तमाटर प्याज काला नमक चाट मसाला स्वाद दनसा थोड़ा साना मक ब्लेक पेपर पावडर और धेर सारा दन्या और निम्बू का रस जो वेजिटेबल पसंद ना वह आप स्केप कर सकते हो वेट लोस में भी यह खा सकते हैं अब तेयार है हमारा हेल्दी स्नैक थैंक्स पूर वाचिंग